नमस्कार, आज हम महादेवी वर्मा के जीवन परिचय, उनकी साहित्यिक परिचय, उनकी भाषा शैली, इन सभी चीज़ों के बारे में जानेंगे। और मैं आपसे ये भी कहना चाहूँगी कि अगर आप और भी रचनाकारों की वीडियो को देखना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट अवेलेबल है, आप वहां जाकर और भी कवियों और रचनाकारों की जीवनियों को पढ़ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट व शेयर ज़रूर कीजिए और आगे और भी नोटिफिकेशंस को पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। सबसे पहले हम महादेवी जी के जीवन परिचय को देख लेते हैं कि हिंदी साहित्य में आधुनिक मीरा के नाम से प्रसिद्ध कवित्री एवं लेखिका महादेवी वर्मा का जन्म वर्ष 1907 में उत्तर प्रदेश के फर्रुखाबाद शहर में हुआ था। देखिए, आपको जीवनी में कुछ इतने एक्सप्लेनेशन की ज़रूरत नहीं होती, जो चीज़ें होती हैं वो डिटेल्ड होती हैं। और मैं हमेशा यही कहती हूँ, मैंने एग्ज़ाम के पर्पज़ से बनाई है, बहुत लॉन्ग वीडियो नहीं होती, बहुत शॉर्ट होती है और जो भी इंपॉर्टेंट नोट्स होते हैं आप इसको देख सकते हैं अपने एग्जाम्स की प्रिपरेशन के लिए। इनके पिता गोविंद सहाय वर्मा भागलपुर के कॉलेज में प्रधानाचार्य थे। माता हेम रानी साधारण कवित्री थी एवं श्री कृष्ण में अटूट श्रद्धा रखती थी। इनके नाना जी को भी ब्रज भाषा में कविता करने की रुचि थी। नाना एवं माता के गुणों का महादेवी पर गहरा प्रभाव पड़ा। गहरा प्रभाव कैसे पड़ा? क्योंकि माँ जो थी वो एक कवित्री थी। कवित्री इनकी बहुत फेमस नहीं थी, बहुत साधारण सी थी, अपने आप ही कविताएं लिखा करती थी और कृष्ण में बहुत ज़्यादा श्रद्धा रखती थी। और नाना भी ब्रजभाषा में कविता करने में इंटरेस्ट रखते थे, तो इन दोनों का जो इफेक्ट था वो महादेवी पर पड़ा। इनकी प्रारंभिक शिक्षा इंदौर में और उच्च शिक्षा प्रयाग में हुई थी। नौ वर्ष की कम आयु में ही इनका विवाह स्वरूप नारायण वर्मा से हुआ, किंतु इन्हीं दिनों इनकी माता का स्वर्गवास हो गया। ऐसी विकट स्थिति में भी इन्होंने अपना अध्ययन जारी रखा, यानी ऐसी परिस्थितियों में भी कि इतनी कम आयु में इनकी शादी कर दी गई, प्लस माँ का भी देहांत हो गया, तब भी इन्होंने अपना अध्ययन जो है जारी रखा। अत्यधिक परिश्रम के फलस्वरूप इन्होंने मैट्रिक से लेकर एमए तक की परीक्षाएं प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण की। वर्ष 1933 में इन्होंने प्रयाग महिला विद्यापीठ में प्रधानाचार्य पद को सुशोभित किया। इन्होंने लड़कियों की शिक्षा के लिए काफ़ी प्रयास किया। अब आपको यहाँ ही पता चल जाएगा कि जो महादेवी है उन्होंने जो स्त्री शिक्षा है उस पर काफ़ी ज़्यादा जोर दिया और नारी की स्वतंत्रता के लिए सदैव संघर्ष करती रही। तो ये इनका मेन इनकी विशेषता में एक तरीके से कह सकते हैं कि इनकी साहित्यिक विशेषता। इनके जीवन पर महात्मा गांधी का तथा कला साहित्य साधना पर रविंद्रनाथ टैगोर का प्रभाव पड़ा। ये तो था इनका जीवन परिचय, जिसमें हमने कुछ सरल सी चीज़ों को, इनके बेसिक जीवन को जान लिया। अब इनके साहित्य परिचय को हम जान लेते हैं कि साहित्य की वजह से ऐसा क्या इनका इंट्रोडक्शन है जो ये अलग दिखती हैं। महादेवी जी साहित्य और संगीत के अतिरिक्त चित्रकला में भी रुचि रखती थी। सर्वप्रथम इनकी रचनाएं चांद नामक पत्रिका में प्रकाशित हुई। ये चांद पत्रिका की संपादिका भी रही। इनकी साहित्य साधना के लिए भारत सरकार ने इन्हें पद्म भूषण की उपाधि से अलंकृत किया। ये जीवन के पर्यंत प्रयाग प्रयाग में ही रहकर साहित्य साधना करती रही।
आधुनिक काव्य के साथ साज श्रृंगार में इनका अविस्मरणीय योगदान है। इनके काव्य में उपस्थित विरह वेदना अपनी भावात्मक गहनता के लिए अमूल्य मानी जाती है। इसी कारण इन्हें आधुनिक युग की मीरा भी कहा जाता है, यानी अपनी इस विशेषता के कारण इनको आधुनिक समय की मीरा भी कहा जाता है। करुणा और भावुकता इनके काव्य की पहचान है। 11 सितंबर उन्नीस सौ सतासी को यह महान कवित्री पंचतत्व में विलीन हो गई। इनकी रचनाएं देख लेते हैं, कुछ इस प्रकार हैं। निहार, अब देखिए बहुत जो इम्पोर्टेंट रचनाएं हैं जिसकी वजह से इनको ख्याति मिली है उसको मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन करूंगी, बाकी जो अन्य रचनाएं हैं वो आप देख सकते हैं। पहली है निहार। यह महादेवी जी का प्रथम काव्य संग्रह है। उनके इस काव्य में सैंतालीस भावात्मक गीत संकलित है और वेदना का स्वर जो है मुखर हुआ है। दूसरा है रश्मि। इस काव्य संग्रह में आत्मा परमात्मा के मधुर संबंधों पर आधारित 35 कविताएं लिखी हुई हैं। नीरजा, इस संकलन में अट्ठावन गीत संकलित हैं जिनमें से अधिकांश विरह वेदना से परिपूर्ण हैं। कुछ गीतों में प्रकृति का मनोरम चित्र अंकित किया गया, यानी प्रत्येक काव्य संग्रह का आप देख सकते हैं कि प्रत्येक काव्य संग्रह की क्या विशेषता है और उसमें किस तरह की रचनाओं को संकलित किया गया है। अगली है सांध्य गीत। अट्ठावन गीतों को इस संग्रह में परमात्मा से मिलन का चित्रण किया गया है। दीपशिखा, इसमें रहस्य भावना प्रधान इक्यावन गीतों को संग्रहित किया गया है और अन्य रचनाएं अतीत के चलचित्र, स्मृति की रेखाएं, श्रृंखला की कड़ियां, पथ के साथी, क्षण भर, साहित्यकार की आस्था तथा अन्य निबंध संकल्पता, मेरा परिवार, चिंतन के क्षण आदि प्रसिद्ध गद्य रचनाएं हैं। इसके अतिरिक्त रास वर्णा, आधुनिक कवि नामक गीतों के समूह प्रकाशित हो चुके हैं। इनकी भाषा पर देखते हैं कि इनकी भाषा किस तरह की रही है, तो महादेवी जी ने अपने गीतों में स्निग्ध और सरल तत्सम प्रधान खड़ी बोली का प्रयोग किया है। इनकी रचनाओं में उपमा, रूपक, श्लेष, मानवीकरण आदि अलंकारों की छटा जो है देखने को मिलती है। इन्होंने भावात्मक शैली का प्रयोग किया जो सांकेतिक एवं लाक्षणिक है। इनकी शैली में लाक्षणिक प्रयोग एवं व्यंजना के प्रयोग के कारण अस्पष्टता व ध्रुवता दिखाई देती है। अब इनका साहित्य में क्या स्थान है उसको हम जान लेते हैं। तो महादेवी जी की कविताओं में जैसे कि हमने जाना कि नारी हृदय की कोमलता और सरलता का बड़ा ही मार्मिक चित्रण हुआ है। इनकी कविताएं संगीत की मधुरता से परिपूर्ण है। इनकी कविताओं में एकाकीपन को भी देखने को मिलता है। एकाकीपन यानी अकेलापन। हिंदी साहित्य में पद्य लेखन के साथ साथ अपने गद्य लेखन द्वारा हिंदी भाषा को सजाने, संवारने तथा अर्थ गांधीर्य प्रदान करने का जो प्रयत्न इन्होंने किया है वह प्रशंसा के योग्य है। हिंदी के रहस्यवादी कवियों में इनका स्थान सर्वोपरि है और जो हिंदी के रहस्यवादी कवि हैं उसमें इनका स्थान जो है सबसे ऊपर है, सबसे अलग है। इनकी काव्य साधना देख लेते हैं कि महादेवी जो वर्मा है छायावादी के प्रमुख चार स्तंभों में गिनी जाती है। तो छायावादी युग की एक कवित्री हैं और छायावाद के अन्य कवियों ने प्रकृति में उल्लास का अनुभव किया है। वहीं इनके उल्टे महादेवी जी ने वेदना का अनुभव किया, यानी जो छायावादी कवि हैं वो इसलिए पहचाने जाते हैं कि उन्होंने प्रकृति में खुशी को ढूंढा है, लेकिन इनकी कविता जो है बिल्कुल उल्टी है, उन्होंने वेदना को यानी दुख को अनुभव किया है। महादेवी वर्मा ने अपने काव्य में कल्पना के आधार पर प्रकृति का मानवीकरण कर उसे एक विशेष भाव, स्मृति और गीत काव्य से विभूषित किया है। इसलिए महादेवी जी की रचनाओं में छायावाद की विभिन्न भावगत और कलागत विशेषता मिलती है। अब इनका काव्य भाव देख लेते हैं कि इनके काव्य भाव क्या है। तो महादेवी के काव्य में मूल भावना वेदना भाव, लेकिन जीवन में वेदना भाव की उपज, यानी इनके जो मन में जो वेदना उत्पन्न हुई है, जो भाव उत्पन्न हुआ है, वो दो कारणों से हुआ है। पहला, जीवन में किसी अभाव के कारण यानी चीज़ों की कमियों के कारण, और दूसरा चीज़ों दूसरों के कष्टों से प्रभावित होना और दूसरों के दुखों को देखकर इनका जो भाव है वो अफेक्ट हुआ है, जिसकी वजह से इनके भाव अलग तरह से उभरे हैं। महादेवी वर्मा का निधन 11 सितंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को प्रयागराज में हुआ। महादेवी वर्मा हिंदी भाषा की एक विख्यात कवित्री थी। स्वतंत्रता सेनानी और महिलाओं के अधिकारों के लिए लड़ने वाली महान महिला थी। इनके कुछ पुरस्कार हैं जैसे साहित्य अकादमी फेलोशिप, ज्ञानपीठ पुरस्कार, पद्म भूषण पुरस्कार और पद्म विभूषण। तो इस तरीके से जो महादेवी वर्मा जी हैं उनका संपूर्ण जीवन परिचय मैंने आपके सामने प्रस्तुत कर दिया, उनकी जीवनी। उसके बाद भी किसी तरह का डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट ज़रूर कीजिए। छात्रों, आप प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक, कमेंट व शेयर ज़रूर कीजिए, इससे चैनल को बूस्ट मिलता है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, अगर नहीं अच्छा लगता तो भी डिसलाइक कीजिए। और किसी तरह की अगर आपको चैनल में कमी लगती है प्लीज़ मुझे अपनी राय ज़रूर दीजिए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट व शेयर ज़रूर कीजिए और आगे और भी नोटिफिकेशंस को पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। धन्यवाद।